तो आज मैं आपको पताने वाय और किस तरह से एंडा बॉइलर में आप अंडे को तुरंट वॉइल कर सकते हैं तो यह देखे मैंने यह अंडा ले लिया और इसका जो यह ऊपर वाला भाग है उसे उपर करना और यह जो नीचे वाला छोटए-छोटए भागे उसको नीचे करके इस तरह से आप इस स्टाइंड में सजा सकते हैं इसमें कुल साथ अंडे सज जाते हैं यह देखे मैंने इस तरह से इसमें लगा लिया है और इसमें इसके नाब का एक कटोड़ा रहता है इ आप इसका जो ढखकाने से बंद कर दीजिए और इसका स्विच जो है उसे अब आउन कर दीजिए यह देखे इसमें इसमें लाइट जलने लगा है और यह देखे आपको यह तुरंत ही पास से साथ मिनिट में यह बॉल होके आपको रेडी हो जाएगा तो चलिए मैंने स्व प्रणत बॉल हो जाता है यह देखे इसमें जो इसका वाटर पी पड़े जो भाप है वह उपर उपर तक आ चुका है और अभी पास मिनट हुए है और हम इसे दो तीम मिनट तक और रहने देंगे इसमें और स्विच अभी अने बंद नहीं करना है और यहां पर छुटा सा शेद देख सकते हो वहां से इसमें का जो एक्स्ट्रा वैपर है वो निकल जाएगा देखे आप किस तरह से यह हो रहा है और यह तकरीबन हो चुका है तो अब इसका जो यह लाइट हो यह मैंने बंद कर दिया है स्विच से और यह देखे मैंने इसका जो ढपकाने उसे और आपको इसका एक बहुत ही अच्छा तरीका आपको इसे पता करने का कि इसके बीच-बीच में थोड़े तरह क्रैक साथा है इसे पता चलता है कि अंडा बॉयल हो चुग है तो मैंने इसका जो स्टैंड उसे निकाल के एक एक अंडा इसमें मैं निकाल देगी हूं यह द इसमें दो च्छेद आपको देख रहे हूंगे तो उसी च्छेद से पानी निकल जाएगा इसलिए मैं अराम से धोलूँगी तो चलिए मैं आपको यह दिखा देती हूं इसे मैं धोकर लाती हूं यह देखे मैंने इसे धोकर एक पेट में ले लिया है और और मैं इसका जो उसे भी उतार दे देख रहे हैं आपके अच्छे से बॉल हो चुका है यह देखे बहुत ही प्यारा लग रहा है और इसे आप अराम से इसी तरह से साड़े एंडे को